देखो एक और कॉन्सेप्ट हम लोग सीखें, ये कॉन्सेप्ट है common tangent to two conics. देखो जैसे मान लो एक सर्कल है और एक पैराबोला है, है ना। हमें एक ऐसी टेंजेंट निकालनी है जो दोनों के कॉमन हो, है ना। एक ऐसी टेंजेंट निकालनी है जो इस पर भी टेंजेंट हो, इस पर भी टेंजेंट हो। देखो तरीका क्या होगा, देखो तरीके दो हैं, दो मेथड हैं क्वेश्चन को करने के। देखो एक मेथड तो ये है कि आप पैराबोला पर एक पैरामीट्रिक पॉइंट मान लो, पैराबोला पर पैरामीट्रिक पॉइंट मान लो, बताया मैंने कैसे मानते हैं। मान लो आपने ये मान लिया, ठीक। अब इस पैरामीट्रिक पॉइंट पर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल लो, पैरामीट्रिक पॉइंट पर इक्वेशन ऑफ टेंजेंट निकाल लो। वो टेंजेंट सर्कल को भी टच करेगी, इसकी कंडीशन लगा दो, है ना। अब ये टेंजेंट सर्कल को भी टच करेगी, आल्सो टचेस द सर्कल। अब ये टेंजेंट सर्कल को टच करेगी तो कंडीशन मतलब क्या होगा, सेंटर से ड्रॉप किया गया परपेंडिकुलर, सेंटर से ड्रॉप किया गया परपेंडिकुलर रेडियस के बराबर कर दो, है ना, ऐसे कर सकते हैं। अब तुम्हें मान लो इस पैराबोला पर पैरामीट्रिक पॉइंट मालूम है, है ना, तुमने पैरामीट्रिक पॉइंट मान लिया, उस पर टेंजेंट निकाल लिया। अब एक्चुअली क्या है, जब तुम टेंजेंट निकालोगे तो वो टी तुमको निकालना पड़ेगा, और टी निकालने के लिए यही काम करेंगे, क्या, सर्कल के सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे, रेडियस के बराबर कर देंगे। एक तरीका देखो ये, दूसरा तरीका देखो ये है जो हर जगह लगेगा, मतलब ये फॉर ऑल कर्व है, सारे कर्व के लिए है। कर्व का मतलब ये कोनिक में भी चलेगा और ये फंक्शन में भी चलेगा, सब में चलेगा। तो क्या मेथड है, जैसे मान लो दो कर्व हैं, एक कर्व ये है, एक कर्व ये है, क्या करोगे, इस पर एक पॉइंट मान लो अल्फा वन बीटा वन, और इस पर एक पॉइंट मान लो अल्फा टू बीटा टू। अब देखो हमें एक्चुअली ये टेंजेंट चाहिए, कॉमन टेंजेंट चाहिए, कॉमन टेंजेंट है ना, कॉमन टेंजेंट चाहिए मान लो। अब ध्यान देना, जैसे ये पॉइंट इस कर्व को सेटिस्फाई कर दो और ये पॉइंट इस कर्व को सेटिस्फाई कर दो, फिर क्या करो, इस कर्व के इस P पॉइंट पर टेंजेंट निकालो और इस कर्व के Q पॉइंट पर टेंजेंट निकालो और दोनों टेंजेंट को कंपेयर कर दो। देखो इससे क्या होता है, मान लो ये दो लाइंस अपने पास हैं, एक लाइन ये है और मान लो एक लाइन ये है।
दो लाइंस हैं, मान लो ये दोनों लाइंस सेम हैं, मतलब दो इक्वेशन हैं लेकिन दोनों इक्वेशन मान लो सेम लाइन की हैं। अगर मतलब ये दोनों ही सेम लाइन की इक्वेशन है तो इनको कंपेयर कर सकते हैं। कंपेयर करने का मतलब देखो A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, ऐसा कर सकते हैं। एक्स का कोफिशिएंट अपॉन एक्स का कोफिशिएंट इक्वल टू वाई का कोफिशिएंट अपॉन वाई coefficient equal to C one upon C two, है ना। तो अगर ये दो अलग अलग इक्वेशन हैं लेकिन दोनों सेम लाइन की हैं तो हम इनको कंपेयर कर सकते हैं। अगर दो अलग अलग इक्वेशन हैं, दोनों सेम लाइन की हैं, तो इनको कंपेयर कर सकते हैं, तो वही करेंगे। जैसे इस टेंजेंट को निकालेंगे पी पॉइंट पर, मतलब यहां से निकालेंगे इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, मतलब इस वाले कर्व पर मान लो फर्स्ट है तो फर्स्ट कर्व के इस पी पॉइंट पर है ना टेंजेंट का इक्वेशन निकालेंगे। फिर मान लो ये सेकंड है, फिर इस टेंजेंट का इक्वेशन निकालेंगे। कैसे, है ना, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट, ठीक है, for second at Q point, मतलब हमें ये कॉमन टेंजेंट चाहिए। तो क्या होगा, देखो इस कर्व के इस पॉइंट पर एक टेंजेंट का इक्वेशन निकालेंगे, इसी प्रकार इस कर्व के इस पॉइंट पर एक दूसरी टेंजेंट निकालेंगे। अब ये जो दो टेंजेंट आएंगी वो एक्चुअली दोनों टेंजेंट सेम लाइन होंगी, इसलिए उनको कंपेयर कर देंगे, कंपेयर। और हाँ एक बात और ध्यान देना, अल्फा वन बीटा वन इस कर्व में पुट भी करेंगे क्योंकि वो कर्व को सेटिस्फाई करेंगे, तो उससे अल्फा वन बीटा वन में एक रिलेशन मिल जाएगा। इसी प्रकार अल्फा टू बीटा टू इस कर्व में पुट करेंगे, वो उस कर्व को सेटिस्फाई कर देंगे, तो उससे अल्फा टू बीटा टू में रिलेशन मिल जाएगा। फिर कुछ रिलेशन यहां से मिल जाएंगे जब उन्हें कंपेयर करेंगे, तो उससे क्या फायदा होगा, अल्फा वन बीटा वन निकल आएगा या अल्फा टू बीटा टू निकल आएगा। अल्फा वन बीटा वन निकल आया तब भी टेंजेंट मिल जाएगी, और अल्फा टू बीटा टू निकल आया तब भी टेंजेंट मिल जाएगी। फिर सुनो क्या करना, दो कर्व हैं, अब देखो ये मेथड सारे कर्व के लिए, ये मेथड सब में चलेगा, ये मेथड फंक्शन में भी चलेगा, ये मेथड कोनिक में भी चलेगा। कई बार क्या होता है, दो अलग अलग फंक्शन देते हैं, कहते हैं उनकी कॉमन टेंजेंट बताइए, दो अलग अलग फंक्शन देते हैं, कहते हैं उनकी कॉमन टेंजेंट बताइए, वहां पर भी तरीका चलेगा। क्या करना है, एक कर्व पर एक पॉइंट मान लो अल्फा वन बीटा वन, उस पॉइंट को कर्व में सेटिस्फाई करा दो, एक्स वाई की जगह रख दो, ठीक। दूसरे कर्व पर दूसरा पॉइंट मान लो अल्फा टू बीटा टू, उसको दूसरे कर्व में सेटिस्फाई करा दो। फिर इस कर्व के इस पॉइंट पर इक्वेशन ऑफ Tangent निकालो, दूसरे कर्व के भी इस पॉइंट पर इक्वेशन ऑफ Tangent निकालो। अब वो दोनों Tangent एक्चुअली सेम होंगी तो उन दोनों Tangent को निकाल के आपस में कंपेयर करें। क्या लिखा? Equation of tangent for first curve at point P. क्या लिखा? Equation of tangent for second curve at point Q. मतलब सेकेंड कर्व के लिए Q पॉइंट पर Tangent निकालो, फर्स्ट कर्व के लिए P पॉइंट पर Tangent निकालो, उन दोनों Tangent को आपस में कंपेयर करा दो। कंपेयर कराने का ये तरीका, x का कोफिशिएंट अपॉन x का कोफिशिएंट, y का अपॉन y का कांस्टेंट अपॉन कांस्टेंट। अभी मैं क्वेश्चन करके बताऊंगा तो ये बात तुमको ज़्यादा समझ में आएगी, है ना। तो क्या तरीका है देखो, ये इक्वेशन ऑफ कॉमन Tangent निकालने का। ये मेथड सिर्फ कोनिक में चलेगा कि क्या किया, एक कोनिक पर एक पॉइंट माना, पैरामीट्रिक पॉइंट, उस पर Tangent निकाला, वो Tangent दूसरे को टच करेगा, कंडीशन लगाया। अब वो दूसरे को टच करेगा, सर्कल में सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देते हैं। कोई और कोनिक होता तो उसमें क्वाड्रेटिक बना के d को जीरो कर दिया जाता है, वो अलग-अलग तरीके मैंने बताए थे वहां पर, है ना। तो इस मेथड को लिखो, अभी मैं क्वेश्चन करके दिखाऊंगा तो आपको बात क्लियर होगी। देखो जरा ध्यान से।